अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे scan line algorithm. Scan line algorithm क्या होता है? Scan Line Algorithm का क्या काम होता है? ये डिटेक्ट करता है, रिमूव करता है हिडन सरफेसेस को। तो scan line algorithm is use to detect and remove the hidden surfaces. ये एल्गोरिथम किस पे बेस्ड होता है? हमारा इमेज बेस्ड मेथड पे ये डिपेंड करता है, ठीक है, उस अप्रोच को ये यूज़ करता है। तो इसमें क्या होगा कि जो इमेज प्रोजेक्शन ये है उसको वो यूज़ करता है ऑन व्यू प्लेन। Then इसमें थ्री टेबल्स यूज़ होते हैं। पहला होता है एज टेबल, एक होता है एक्टिव एज टेबल और थर्ड होता है पॉलीगन टेबल। एज टेबल को हम डिनोट करते हैं ई टी से, एक्टिव एज टेबल को हम कहते हैं ए ई टी और पॉलीगन टेबल को कहते हैं पी टी। अब ये कुछ इनके फॉर्मेट है कि क्या-क्या इन टेबल्स में स्टोर होता है। एज टेबल में क्या होगा? एज टेबल में सबसे पहले एक्स आता है। एक्स क्या होगा? इसमें ये होता है कि अगर कोई हमारा पॉलीगन है, ठीक है, उसमें से कोई स्कैन लाइन जा रही है तो स्कैन लाइन पॉलीगन की जिस एज को इंटरसेक्ट करेगी, जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगी, ठीक है, या अगर कोई दो पॉलीगन जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो उनमें से ये एक्स की वैल्यू को स्टोर करेगा। और एक्स की कौन सा एक्स लेगा? जिनका वाई उन सब एक्स में से कंपेयर करेगा, जिस वाई की वैल्यू स्मॉल होगी उन सब में से, तो स्मॉल वाला एक्स को वो यहाँ पे रखेगा। वाई मैक्स क्या होगा? अब जिसकी मैक वाई की जो कोऑर्डिनेट है उसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी। सपोज़ अगर हमारा कोई पॉलीगन, ये पॉलीगन है, ठीक है, ये पॉलीगन है, यहाँ पे ये स्कैन लाइन इसको इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करे, तो इसके जो ये दो एंड पॉइंट्स हैं, इन दोनों एंड पॉइंट में से देखेगा किसकी वाई की मैक्सिमम वैल्यू है। जिसकी वाई की मैक्सिमम वैल्यू होगी वो वाई यहाँ पे आ जाएगा। Then यहाँ पे ये स्टोर करेगा स्लोप ऑफ लाइन, ठीक है, जिसे हम कहते हैं डेल्टा एक्स से। डेल्टा एक्स क्या हो जाएगा? वन बाय एम। तो यहाँ पे जो भी लाइन है उस लाइन के स्लोप को यहाँ पे वैल्यू को रखेगा और आईडी बताएगा कि, कि जिस एज की हम बात कर रहे हैं उस एज की आईडी यहाँ पे हो जाएगी। Then आगे ये पॉइंटर है, पॉइंटर पॉइंट आउट करेगा कोई नेक्स्ट आगे फील्ड है तो उसे। Then next आता है, नेक्स्ट टेबल पे आते हैं active edge table. Active edge table के अंदर क्या होगा? स्कैन लाइन होगी। जैसे ये सपोज स्कैन लाइन, एक ये स्कैन लाइन आ रही है, एक ये स्कैन लाइन आ रही है, तो किस स्कैन लाइन की हम बात कर रहे हैं वो स्कैन लाइन आएगी। अब वो किस एज पे पड़ रही है वो स्कैन लाइन, वो एज होगी, और वो एज कौन से सरफेस में आ रही है वो सरफेस होगा, और उसकी क्या आईडी है वो यहाँ पे आ जाएगी। Then third वाला होता है आपका पॉलीगन टेबल। पॉलीगन टेबल में क्या होगा? आईडी होगी पॉलीगन की, पॉलीगन की क्या कोफिशिएंट है, जैसे ये पॉलीगन की इक्वेशन होती है, सरफेस की इक्वेशन होती है, इसके जो ये कोफिशिएंट्स हैं तो ये कोफिशिएंट्स यहाँ पे आ जाएँगे सारे, ए बी सी डी की वैल्यू होगी। Then क्या शेडिंग है, क्या कलर है पॉलीगन का, वो यहाँ पे आएगा। और इन और आउट, इन और आउट में पॉलीगन में कि आप, अ, बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैल्यू फॉल्स रहती है, मीन्स बाय डिफ़ॉल्ट ये आउट में रहता है। अगर चेंज करना है तो हम ज़ीरो वन से भी चेंज कर सकते हैं। Then ये पॉइंटर पॉइंट आउट करता है नेक्स्ट को। अब इसको एक एग्जांपल से समझते हैं तब ज़्यादा समझ में आएगा आपको। यहाँ पे ये एक डायग्राम शो है।
यहाँ पे ये दो एक सरफेसेस हैं, दो पॉलीगन दिए हुए हैं, ठीक है। एक एस वन सरफेस है ये आपका ब्लू वाला, और एक एस टू सरफेस है ये ग्रीन वाला। ये दो आपकी स्कैन लाइन है, एल वन और एल टू। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये स्कैन लाइन एल वन इस पॉइंट पे गई और एक यहाँ पे गई, ठीक है। और ये एल टू कहाँ पे हो रही है आपकी, यहाँ पे आ रही है और एक यहाँ पे आ रही है। तो सबसे पहले हम स्कैन लाइन एल वन को लेते हैं। जब स्कैन लाइन एल वन ली हमने, तो अब ये जो एल वन लाइन है ये कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है, कौन सी एज को कर रही है, सबसे पहले ए बी एज को कर रही है, ठीक है। तो ए बी एज ले लिया, और ए बी एज कौन से सरफेस पे है, ए बी एज कौन से सरफेस पे है, एस वन सरफेस पे है, ठीक है। इस पूरा ये जो पॉलीगन है इसका सरफेस है एस वन, इस पूरे पॉलीगन का सरफेस है एस टू। और देन एल वन लाइन आगे जाके कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है, दोबारा यहाँ पे कर रही है। ये कौन सी एज है, ए सी लाइन है, ठीक है, ए सी एज है। तो ए सी एज पे और ए सी एज का भी कौन सा सरफेस है, एस वन सरफेस है, ठीक है। देन दूसरी हम स्कैन लाइन पे आते हैं ए एल टू पे। तो एल टू सबसे पहले कहाँ पे कर रही है इंटरसेक्ट, इधर। तो ये कौन सी एज हो गई, ए बी। सरफेस इसका कौन सा हो गया, एस वन। देन आगे जब ये जा रही है तो देखो यहाँ पे दो, ये दोनों जो ये सरफेस है पॉलीगन है, यहाँ पे ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं और स्कैन लाइन यहीं पे इनसे कर रही है इंटरसेक्ट। तो यहाँ पे ये जो स्कैन लाइन है कौन किस किस पे आ रही है, एक ए सी पे आ रही है और दूसरी ई डी पे आ रही है, ठीक है। तो स्कैन लाइन जो एल टू है ए सी और ई डी एच पे आ रही है, और इस ए सी एच के लिए सरफेस हो गया S one, E D H के लिए सरफेस हो गया एस टू। और फिर यहाँ पे ये आगे जाके कौन से ये ई टू लाइन जो स्कैन लाइन है वो कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है, ई एफ एच पे। तो ई एफ एच पे और ई एफ का सरफेस हो गया एस टू, ठीक है। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे तो सबके एक एक सरफेस है तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसी सरफेस की हम डेप्थ ले लेंगे। बट यहाँ पे अब दो सरफेस है तो हमें ये डिसाइड करना होगा कि किसकी हमें डेप्थ की वैल्यू स्टोर करनी है। तो वो हम कैसे करेंगे, हम कंपेयर करेंगे एस वन और एस टू दोनों की डेप्थ को, और उनमें से जिसकी लेस होगी उसको हम कंसीडर कर लेंगे, ठीक है। सपोज़ यहाँ पे एस टू की लेस है तो हमने एस टू को हम ले लेंगे। तो यहाँ पे हम कैसे करेंगे, इन दोनों सरफेस की डेप्थ को कंपेयर करेंगे और जिसकी डेप्थ लेस होगी उसको हम कंसीडर कर लेंगे। तो ये था आपका scan line algorithm. Thank you.